दोस्तों आप देख रहे हैं Kumar solutioN और आज के इस वीडियो में फिर से Realme 7 है जिसमें कि Official Update आया हुआ है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा system update RMX two one five one eleven C ten, ये UPDATE आया हुआ है। हम यहाँ से चलते हैं सेटिंग में। अगर आप लोगों में UPDATE नहीं आया होगा तो आप लोगों को जाना है, यहाँ से सेटिंग में आ जाते हैं। सेटिंग में आने के बाद सॉफ्टवेयर UPDATE में यहाँ पे आने के बाद देखिए ये ऑफिशियल वर्जन है। पहले जो आता था UPDATE तो संभवतः बेटा वर्जन आता था और फिर इसके बाद ऑफिशियल आता था। इस बार ऑफिशियल ही आया है। ये 516 एम बी का है और ये आज ही आया, सुबह सुबह UPDATE आया हुआ है, जिसमें मेनली जो फ्लिकरिंग इशू है ना उसको सही किया गया है, जिसमें सिक्योरिटी तो एक होता ही है, कैमरा का है fixed an issue where the screen would go freezy occasionally, मतलब कभी-कभी ऐसा होता था, जबकि कैमरे में काफ़ी सुधार की ज़रूरत है। आपको हम एक दिखाएंगे, एक चौंसठ मेगापिक्सल का कैमरा सैमसंग का भी है और इसका भी है, दोनों का कंपैरिजन करके हम दिखाएंगे कितना वाहियात कैमरा है इसका, तब पता चलेगा। ऐप में भी जो स्क्रीन फ्लिकरिंग होता था गेम स्पेस जब ऑन करते थे और साथ ही फाइल मैनेजर जो ओपन करते थे उसमें थोड़ा टाइम लगता था, उस दोनों को सही करने की बात कर रहा है और एक सिस्टम ऑप्टिमाइज़ करेगा। तो ये तो इसमें ऑफिशियली लिखा गया है। और होता क्या है ना कि जब कोई UPDATE आता है तो उसके साथ भी कई चेंजेज और आ जाता है, कुछ प्रॉब्लम कुछ डिमेरिट, तो वो तो अभी हम UPDATE कर लेते हैं। UPDATE नाउ पे क्लिक करते हैं और कितना सही है कितना से काम करना शुरू किया है वो तो हम बता पाएंगे जब ये UPDATE होके हम यूज़ करेंगे तभी। तो आप लोगों में भी अगर आया होगा तो कर लेना। जब आप, आप उस पर क्लिक करोगे तो वो ऑन मतलब ऑफ ही हो जाएगा। पहले क्या होता था ना कि जब आप डाउनलोड करते थे तो डाउनलोडिंग दिखाता था, लेकिन अभी मैंने क्लिक किया तो ये ऑफ ही हो गया। और यहाँ 5 स्टेज में दिया गया है, मतलब प्रत्येक स्टेज जो यहाँ पे 4 मिनट लगाएगा। नेट स्पीड अगर ठीक होगा तो, अगर कम होगा तो हो सकता है कि ये टाइम जो है ना आपका वो बढ़ जाए। तो एक स्टेज यहाँ पे करीब 4 मिनट लगाया, फिर दूसरा स्टेज जो है ये भी 2 मिनट है, तो संभवतः आप कह सकते हो कि 5 स्टेज में आपको 15 मिनट के आसपास वो लगा ही देगा। और साथ ही हम ना एक जो आईफोन 11 शायद है उसके साथ ना इसका हम कंपैरिजन करने वाले हैं, मतलब जो है कि बी जी एम आई मतलब स्टार्ट करने में कितना टाइम लगाता है वो सब, तो ज़रूर देखिएगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा क्योंकि प्राइस का तो काफ़ी डिफरेंस है ना, तो कहाँ तक REALME उसका टक्कर दे पाता है। अब ये लास्ट स्टेज है five point five by five और ये भी बोल रहा है 2 मिनट लगाएगा, तो 15 मिनट तो नहीं लगा लेकिन 2-3 मिनट मेरा हो गया। अब ये, ये स्टार्ट होगा, मतलब ऑन ऑफ होगा। ये हो गया, मैंने पासवर्ड भी प्रेस कर दिया, अब ये ऑन हो गया। इसको देखते हैं सेटिंग में जाके अब क्या आपको दिखा रहा है।
तो ये आपका सी टेन दिखा रहा UPDATE आ गया, इससे पहले सी नाइन था। तो देखते हैं इसको यूज़ करके तभी बता पाएंगे ये कितने काम का है, क्योंकि कैमरा इसका ना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा था अब। तो चलिए आप लोग भी कर लीजिएगा, देखते हैं ये कैसा है, कुछ दिन के बाद बता पाएंगे हम। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा।